Hello friends, welcome to sunbikclasses. ये वीडियो है eduteria के वस्तुनिष्ठ सामान्य अध्ययन के प्रैक्टिस सेट नंबर तीन और चार। इससे पहले प्रैक्टिस सेट नंबर एक और दो अपलोड कर दिया गया है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दो दो प्रैक्टिस सेट का एक वीडियो में सम्मिलित किए हैं और यह सुबह शाम अपलोड किया जाता है। इस प्रैक्टिस सेट में eduteria ने काफ़ी अच्छे प्रश्नों का संग्रह किया है। आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा सहायक संधि की विशेषता नहीं है, और इसका सही आंसर हो जाएगा देसी रियासतों की आंतरिक शासन कंपनी के अधीन होगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र पर वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के तहत कार्यवाही की गई थी, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत मिहिर पे। नेक्स्ट है कि इंडिपेंडेंस नामक समाचार पत्र किनके द्वारा प्रकाशित या संपादित किया गया था, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मोतीलाल नेहरू के द्वारा। अगला है, बाल हत्या प्रथा किस प्रेसिडेंसी में अधिक थी, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बंगाल प्रेसिडेंसी में। नेक्स्ट है, रेशमी रुमाल षड्यंत्र किससे संबंधित है? जो रेशमी रुमाल षड्यंत्र है वो किससे संबंधित है? इसका सही आंसर हो जाएगा मौलवी उबैदुल्ला सिंधी से संबंधित है। अगला है, असहयोग आंदोलन के लिए प्रस्ताव किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित किया गया था, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नागपुर अधिवेशन में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यह एक बंद तंत्र होता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन प्रसिद्ध जैविक हॉटस्पॉट है? प्रसिद्ध जैविक हॉटस्पॉट है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पश्चिमी घाट। किस चक्र के संचालन में सौर विकिरण की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जल चक्र में। अगला है, गौतम बुद्ध ने संघ एवं भिक्षुणी या स्त्री के प्रवेश की अनुमति कहाँ दी थी, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वैशाली में। भारत के किस क्षेत्र में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मरुस्थलीय क्षेत्र में। तीन जनवरी को उपसौर की घटना होती है। तीन जनवरी को उपसौर की घटना होती है, और इसका आंसर हो जाएगा इस दिन पृथ्वी सूर्य की दूरी सबसे न्यूनतम होती है, और जो अपसौर की घटना होती है उसमें सबसे अधिक होती है पृथ्वी सूर्य की दूरी। अगला है, कौन सी भूकंप तरंगें सबसे अधिक विनाशकारी होती है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एल तरंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मैगिनॉट रेखा, जो फ्रांस और जर्मनी के बीच में है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे लंबी है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एंडीज पर्वत, जो दक्षिण अमेरिका में स्थित है। नेक्स्ट है, किस अधिनियम द्वारा केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया था।
अगला है, निम्नलिखित में से किस योजना के आधार पर संविधान सभा का गठन हुआ था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कैबिनेट मिशन योजना के तहत संविधान सभा का गठन हुआ था। अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा कब की गई थी? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 24 अगस्त 1946 को। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो तो संसद को संबंधित राज्य के लिए राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है। राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद द्वारा बनाया गया कानून प्रभावी रहता है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद चौवन का संबंध निम्नलिखित में किससे है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के निर्वाचन से। अगला है कि निम्न कथनों में से कौन सा कथन गलत है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों के वेतन भत्ता राज्य संचित निधि से दिया जाता है, जबकि पेंशन भारत संचित निधि से दिया जाता है। ये कथन गलत है। बाकी ये सब सारे कथन सही है कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों व अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्य को कार्यकाल के बाद को पुनः नियुक्त किया जाता है और राज्य लोक सेवा के सदस्यों को एवं अध्यक्ष को उसके पद से हटाने की शक्ति राज्यपाल के पास नहीं होती है। इसका सही आंसर था सी। नेक्स्ट प्रश्न है, वित्त आयोग के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। वित्त आयोग में एक अध्यक्ष पद व दो सदस्य होते हैं। इनका कार्यकाल राष्ट्रपति के आदेश के तहत तय होता है। इनकी पुनर्नियुक्ति नहीं हो सकती। उपयुक्त में से कौन गलत है? और इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन बी, केवल एक और तीन, ये गलत है, दो सही है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन आरबीआई की मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उपकरण है? वैधानिक तरलता अनुपात, नगद आरक्षित अनुपात, खुले बाजार की क्रियाएं। और इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन डी, एक, दो और तीन, ये तीनों मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उपकरण है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? और इसका उद्देश्य है खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना। अगला है, निम्नलिखित में कौन सी समिति एफ आर बी एम अधिनियम से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा एन के सिंह समिति एफ आर बी एम अधिनियम से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान न्यूनतम समर्थन मूल्य एम एस पी के बारे में भारत सरकार को सिफारिश करता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। नेक्स्ट है, सीताध्यक्ष का संबंध किससे है? इसका संबंध है भूमि कर विभाग से। कश्मीर के क्षेत्रीय इतिहास का सजीव वर्णन मिलता है, कहाँ मिलता है? इसका आंसर हो जाएगा राज तरंगिणी में, जो कल्हण के द्वारा लिखा गया है। सिजदा व पैबोस प्रथाओं की शुरुआत निम्न में से किसने किया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बलबन ने। उत्विक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा एक इतिहास कारक था। नेक्स्ट है, शेरशाह के बारे में कौन सा कथन असत्य है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, शेरशाह का मकबरा दिल्ली में है। शेरशाह का मकबरा जबकि सासाराम में है। शेरशाह ने बिलग्राम युद्ध विजय के बाद द्वितीय अफगान राज की स्थापना दिल्ली पर की, ये सही है। शेरशाह की उपज का एक बटा तीन भाग के रूप में निर्धारित किया जाता था, ये भी सही है। और शेरशाह के द्वारा भूमि की पैमाइश हेतु सन की डंडी सिकंदरी गज का प्रयोग किया जाता था, ये भी सही है। अगला है, किस प्रसिद्ध शासक के द्वारा अमुक्त माल्यद लिखी गई है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कृष्णदेव राय के शासक के काल में। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में सर्वाधिक समय तक शासन निम्नलिखित में से किसने किया था? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन ए, बहलोल लोदी ने। निम्न में से कौन सा पदार्थ केंद्रक में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन बी, प्रोटीन। प्रकाश संश्लेषण की प्राकृतिक अभिक्रियाएं क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? और इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन ए, ग्रेना। नेक्स्ट है, हेलोफाइट्स होता है, क्या होता है? इसका आंसर हो जाए ऑप्शन डी, वे पौधे जो लवणों वाली मिट्टी में उगते हैं। अगला है, निम्न में से कौन सा टेस्ट एड्स के लिए किया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा केवल एक तीन एन चार, P C R, C D four और एलिसा, ये तीनों टेस्ट एड्स के लिए किया जाता है। अगला है, निम्न से कौन सा रुधिर वर्ग के रुधिर प्लाज्मा में कोई एंटीबॉडी नहीं होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए बी। अगला है, ट्रिपल वैक्सीन डीपीटी में कौन सा एक नहीं होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पीलिया, जबकि डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनेस का दिया जाता है डीपीटी। अगला है, अल्फा कण का द्रव्यमान हीलियम के एक अणु के बराबर होता है, इसके आवेश किसके बराबर होते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दो प्रोटॉन के। नेक्स्ट है, न्यूटन के किस गति के नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्वितीयक गति नियम से। अगला है, सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन आदि पदार्थों की प्रतिरोधकता ताप बढ़ने पर क्या होता है? और इसका आंसर हो जाएगा बढ़ती है। निम्न में से किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पोलिनियम का। पोलिनियम का। हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? और इसका आंसर हो जाएगा पानी बनेगा। नेक्स्ट है, ग्रेफिन होता है, क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा कार्बन का नैनो प्रतिरूप ग्रेफिन कहलाता है। विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौदह जून को। निम्नलिखित में से सुमेलित कीजिए। तो प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? और इसका आंसर हो जाएगा गांधीनगर में। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो पणजी में। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ है? तो मैसूर में। और भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान है दिल्ली में। सही आंसर ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है, पंचरात्र का संबंध किस धर्म से है? पंचरात्र का संबंध किस धर्म से है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वैष्णव धर्म से। नेक्स्ट प्रश्न है, एकमात्र भारतीय जिसे रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वेंकटरमन राम कृष्णा को। नेक्स्ट है, भारतीय वायु नौसेना की पहली महिला पायलट लेफ्टिनेंट शिवांगी स्वरूप बनी, वो किस राज्य की रहने वाली है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट लेफ्टिनेंट शिवांगी स्वरूप बनी वो बिहार राज्य की रहने वाली है। नेक्स्ट देखते हैं PRACTICE SET नंबर 4 के पहला प्रश्न, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1986 में। निम्नलिखित में कौन एक कृत्रिम परितंत्र है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बगीचा। अगला है, निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक ग्रीन हाउस इफेक्ट करती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जल वाष्प। भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कन्याकुमारी। नेक्स्ट है, भारत के किस प्रकार का वन सर्वाधिक भाग पे पाया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? हिमालय के पश्चिम भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग में अधिक विविधता पाई जाती है, ये सही है। हिमालय के पश्चिम भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग की चौड़ाई अधिक है, ये गलत है, इसलिए ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट है, अरब सागर में गिरने वाली भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सा है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नर्मदा। नेक्स्ट है, चाय की खेती के लिए निम्न में से कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अम्लीय मिट्टी। नेक्स्ट है कि मानसून निवर्तन होता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर पश्चिम भारत से बंगाल की खाड़ी तक। वेनेजुएला की राजधानी कहाँ है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, काराकस। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अमेरिका बागियों। नेक्स्ट है, कोरल रीफ या प्रवाल भित्ति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कर्क एवं मकर रेखा के बीच में कोरल रीफ या प्रवाल भित्ति मुख्यतः पाई जाती है। नेक्स्ट है, स्वर्ण सिंह समिति का संबंध किससे है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मूल कर्तव्यों से। न्योचित एवं मानवीय कार्य दशाओं एवं मातृत्व सहायता के लिए उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 42 में। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंध निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसके कार्यकाल छः वर्ष या बासठ वर्ष जो पहले आयु तक हो या राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता हो। इसके वेतन एवं अन्य सेवा शर्तें राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित होती है। इनमें कौन सा कथन गलत है? इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, ये तीनों कथन गलत है। राज्यों में मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की अधिकतम संख्या विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पंद्रह प्रतिशत। रीट जारी करना उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार में आता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी न्यायादेश क्षेत्राधिकार में। दल बदल अधिनियम संबंधित संशोधन कब पारित किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचासी में। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री का राष्ट्रपति को सूचनाएं प्रदान करने संबंधी कर्तव्यों का उल्लेख कहाँ मिलता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अनुच्छेद अठहत्तर में। निम्नलिखित में से कौन सा देश प्रातःकाल शांति की भूमि के नाम से ज़्यादा जाना जाता है? Land of the morning calm. इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दक्षिण कोरिया। नेक्स्ट है, विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बाईस मार्च को। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बनारस अधिवेशन उन्नीस सौ पाँच में। कांग्रेस की कार्य समिति में भारत विभाजन का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौदह जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान सभा की प्रथम बैठक का आयोजन किस गवर्नर जनरल द्वारा किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड वेवेल के द्वारा। अगला है, मंगल पांडे ने प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत की, इसके उपरांत ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें कब फांसी दी गई? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। बहावी आंदोलन का प्रमुख क्षेत्र नहीं रहा, कौन सा? इसका सही आंसर होगा असम। नेक्स्ट है, पुस्तक एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक कौन है? और इसका आंसर हो जाएगा बी एस नायपाल। अगला है, सूची वन और सूची टू को सुमेलित करना है। तो सूरत का जो संधि हुआ है वो कब हुआ था? तो सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ था सूरत की संधि। और अगला जो हम देख रहे हैं पूना की संधि, वो हुआ था अठारह सौ सत्रह ईस्वी में। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में और देवगाम की संधि जो हुआ था अठारह सौ तीन ईस्वी में। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से गुप्त काल के बारे में जानकारी मिलती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मृच्छकटिकम ग्रंथ से गुप्त काल की जानकारी मिलती है। कलिंग शासक खारवेल किस धर्म का अनुयायी था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जैन धर्म का। भीतरी स्तंभ अभिलेख किस शासक से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्कंदगुप्त से। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत में स्थित कैलाशनाथ मंदिर किस शासकों के द्वारा निर्मित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पल्लव शासक के द्वारा निर्मित है। सिकंदर के मृत्यु के बाद भारत ने अपनी गर्दन से दास्ता का जुआ उतार फेंका, साथ ही अपने गवर्नरों की हत्या कर दी। इस मुक्ति युद्ध का नायक सेड्रोकोटस था। चंद्रगुप्त विषय में यह किसने लिखा था? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन बी, एरियन ने लिखा था। अगला है, ध्वनि का प्रभाव मानव के मस्तिष्क में संवेदन कितने समय तक रहता है? और इसका सही ऑप्शन बी, एक बटा दस सेकेंड तक। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग द्वारा किया जाता है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन डी, आइरिस के द्वारा। रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन बी, वृक्क में। रक्त का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन सी, पचपन से साठ परसेंट प्लाज्मा होता है रक्त का। एक पौधे पर पुष्पन होने के लिए उत्तरदायी हार्मोन कौन सा है? और इसका डी होता है फ्लोरोजीन। फ्लोरोजीन पौधे पर पुष्पन होने की उत्तरदायी हार्मोन है। अगला है, इंद्रधनुष किसके कारण होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, परावर्तन एंड अपवर्तन के कारण इंद्रधनुष होता है। नेक्स्ट है, एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच कार्यकारी आकर्षण बल को क्या कहा जाता है? और ये कहा जाता है सहसंजक बल। नेक्स्ट है, किस अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अभिकारक। क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है? तो ओ एच माइनस आयन मुक्त होता है। नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, 2.2। नेक्स्ट है, बादल और वायुमंडल का तैरना किस कारण होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, श्यानता के कारण। छाया में पनपने वाले पौधों को क्या कहते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सियोफाइट्स। मैनरहीन अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा किन दो देशों के बीच में है? मैनरहीन अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा किन देशों के बीच में है? इसका आंसर हो जाएगा रूस एवं फिनलैंड के बीच। जैव विविधता दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 22 मई को। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन एन एफ एस एम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 2007 में। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन 2007 में शुरू की गई थी। भारत में मुद्रास्फीति के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा सी पी आई। ये था eduteria के नए बुक जो 5000 प्लस सामान्य ज्ञान ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, उसके PRACTICE SET नंबर 3 और 4।
अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।